मेरे प्यारे वीवर्स को मेरा प्यारा ससलाम तो केसे आप सब लोग वेलकम टू माय चैनल जेनब विड जायका कीचन में अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज इसको लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाज़ी प्रेस करें ताक बस कापी है यह क्या चीज़ दर को रहा है यह और यह करना होगा ना बस काफी एतना पतला है आभी तो गारा रखवा नहीं है रहने दें गारे को वो इतनी सारी चिकन है इसमें हो जाएगा अब मिक्स करें यही पर रख दें में साफ पर लूँ जाए इसको पर नहीं रख नहीं है इतर है हाँ बास अब हो जायागा ना देखें इते सारी चिकरण इसमें सब हो जायागा अच्छे से मिक्स करेज़ा जो बचेगा ना वह वापीस इसमें डालें कि भीषी तो मुझी आ रहा है भी इसको तो मेरिनेट करके रखना है रखना है धसल रहा है रखना है ये मसाला सारा इस बटाल नहीं है बस दन एक जो गाइज यह मेरा हजबेंट ने रेसिपी बनाई है तो पिलीज आप लाइक करें शेयर करें और बताएज बताएज हमारा हजबेंट की रेसिपी कैसी लगी ओके ताता जाएज एंडिंग बर्तंदोने का काम बस और के अंदे छिल दिये ठीक आपस ठीक है नहीं गिरेगा अजान होने दो है अब हम बना रहे हैं तिक का लेक पिस तो यह देखें किस तरह बनते हैं अच्छेए एच्छे सिम्ला है इदर भी डाना इदर आएजर अच्छेप्रा इदर इदर सुखा पह्ते हो इदर डाले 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 यह देखें कितने अच्छे प्राई हो रहा है, गोल्डन गोल्डन बच इसको गोल्डन करेंगे और निकाल लेंगे कोई मसला नहीं आज एद का खाना मेरे हस्बें ने बनाया वाव यह देखें, इतने क्रिस्पी बनें और इतने मज़े के बनें के बसने बहुत क्रिस्पी बनें अच्छी बनें जगह है और इसमें डालने की जगह है बस एक लेक पी साइग नो उसके बाद तो बस यह डाल नहां यह हो जाए तो पेस्ट करें नहीं पूर्ण हो जाय है यह डाल नहीं कर दो एक बाद तो यह डाल यह सब पाता है थोरह से लाल होने देना अच्छे लगता है लाल लाल अच्छे लगता है लाल लाल जो सेकंड वालो हुआ वो उसको उतारी है ठीक है एक में अच्छे